नमस्कार दोस्तों, मैं Pulkit mohan singla, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम इस विषय में बात करेंगे कि Diwali pe har insaan ko kaise khush kare अपने ग्रहों के हिसाब से। दोस्तों, अक्सर हम लोग Diwali pe उन्हें ही डब्बा देते हैं, उन्हें ही मिठाई देते हैं, उन्हें ही पूछते हैं जिनसे हमारा मतलब पड़ रहा है, और ये कड़वी हकीकत है। भाई भाई को मिठाई नहीं देता पर अनजान इंसान को दे देता है। जो आपस के ब्लड रिलेटिव्स हैं वो एक दूसरे को पूछते भी नहीं हैं, एक दूसरे की खैर खबर भी नहीं लेते, Diwali विश तक नहीं करते, और बाहरी लोगों को जी भर के सामान भी देते हैं, विश भी करते हैं, उनको दुनिया भर की जो है उनसे लेन देन करते हैं, पर अपनों को भूल जाते हैं। और यही एक सबसे बड़ी कमी है जो हमारे ग्रहों को दूषित करती है, खराब करती है, और ग्रहों के नेगेटिव परिणाम हमें झेलने पड़ते हैं। क्योंकि हम ब्लड से उनसे रिलेटिव हैं तो उनकी किस्मत भी वर्क करती है हम पे और हमारी भी। हमारी कुंडली के हमारे उपाय उनको भी फ़ायदा पहुंचाते हैं और उनके उपाय हमें भी फ़ायदा पहुंचाते हैं। तो इस Diwali pe चाहे आपके कितने ही मतभेद हैं, कोशिश कीजिए कि एक मिठाई का डब्बा, एंड इसमें भी प्रायोरिटी आपकी होनी चाहिए लड्डू, चाहे वो बेसन के लड्डू हों चाहे मोतीचूर के लड्डू हों। स्पेसिफिकली मैं इसमें मेंशन कर रहा हूँ बेसन के लड्डू या मोतीचूर के लड्डू, बूंदी वाले जो लड्डू होते हैं, या वो आपने उनमें से दोनों में से कोई एक चीज़ चूज़ करनी है और वो अपने रिश्तेदारों में बांटनी है। अगर आप अपने बड़े भाई को मिठाई का डब्बा देते हो या अपने छोटे भाई को देते हो तो कहीं ना कहीं आपका मंगल ग्रह ठीक होना शुरू हो जाता है। चाहे आपके रिलेशन इतने ना हो, चाहे आपको पता हो आपके भाई बुरे हैं, गंदे हैं या आपके काम नहीं आएँगे, फिर भी आप एक औपचारिकता के तौर पे चाहे एक डब्बा मेरे कहने से अपने भाई को दे दो। इससे कहीं ना कहीं मंगल की पॉजिटिविटी आपको मिलेगी, किसी ना किसी वे में ज़रूर मिलेगी। चाहे वो भाई पूर्णतः काम ना आए या आपको ये हो यकीन कि भाई उन पे ट्रस्ट नहीं किया जा सकता, बट स्टिल उसे एक सामाजिक भाई मान के, जैसे समाज में हमारे मित्र होते हैं, आप उसे डब्बा दे दो। कोई भी आपकी बहनें हैं उनको डब्बा ज़रूर दो, ये हमारे बुध ग्रह को डिनोट करती हैं। बहनों को आप डब्बा दोगे और उससे बुध ग्रह के प्रसन्न होने से आपको अपनी डिसीजन मेकिंग में फ़ायदा मिलेगा। क्योंकि बहन एक ऐसी वो होती है, चाहे आपसे बातचीत करती है या नहीं करती, फिर भी एक उसके मन में कहीं भी अगर थोड़ा बहुत भी इमोशन आपके लिए बचा हुआ होगा, थोड़ा भी प्यार बचा हुआ होगा दिल के किसी भी कोने में, तो अगर उसके मन से कोई आशीष निकल गया या कोई अच्छी बात आपके लिए निकल गई या छोटी सी भी कोई एक ब्लेसिंग निकल गई, वो आपको बहुत मदद करेगी अपनी लाइफ में सही डिसीजन मेकिंग में।
फिर आता है हमारे गुरु, हमारे टीचर्स, हमारे से बड़े लोग जो हमसे उम्र दराज हैं, चाहे हमारे माँ बाप हों, चाहे हमारे सास ससुर हों, चाहे अंकल आंटी हों, चाहे चाचा चाची, चाहे ताऊ ताई, कोई भी जो हमसे बड़ा है, आपकी फैमिली में जितने भी बड़े बुज़ुर्ग हैं या आपसे बड़े हैं रिश्ते में, वो आपके गुरु ही माने गए जाएँगे। उनको मिठाई का डब्बा ज़रूर दो, जिससे कहीं ना कहीं उनकी ब्लेसिंग्स, उनका आशीर्वाद आपको मिले। चाहे कोई आदमी कितना ही कठोर हो, चाहे कोई आदमी कितना ही आपको डिसलाइक करता हो, चाहे कोई कितना ही किसका प्रेम और मोह अपने बच्चों में हो, आप में ना हो, तो भी जब आप किसी के पैर छूते हो, झुकते हो और उनको कुछ भी भेंट देते हो, तो वो मजबूरन आपके लिए कुछ ना कुछ अच्छा बोलते ही हैं। अगर हम महाभारत की बात करें तो महाभारत में युद्ध ऐसा था जिसमें लोगों की जान जा रही थी, भाई भाई को मार रहे थे, कौरव पांडवों में झगड़ा हो रहा था ज़मीन को लेके, फिर भी पांडव कौरवों की माँ जो थी उससे आशीर्वाद लेने जाती थी, भीष्म पितामह से जो है कौरवों की माँ से आशीर्वाद लेने जाते थे पांडव, भीष्म पितामह से आशीर्वाद लेने जाते थे। यहाँ तक कि ये जानते हुए भी कि ये अपने बच्चों का ही भला चाहेंगी या भीष्म पितामह उनकी साइड है, कौरवों की साइड है, वो धर्म के खिलाफ खड़े हुए हैं, तो भी उनका आशीर्वाद लेते थे। और यहाँ तक कि कौरव के अंदर वो गुण नहीं आ पाया। कौरवों में एक जो घृणता थी, जो कठोरता थी, जो दुश्मनी थी, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। फिर भी वो कुंती को सम्मान देते थे, माता कुंती को सम्मान देते थे कौरव। तो कहीं ना कहीं ये एक चीज़ बताती है कि जब हम अपने बड़ों को साथ लेके चलते हैं, उनका आशीर्वाद लेते हैं, तो कहीं ना कहीं बुरे से बुरा कोई आपका शत्रु हो, आपका भाई है, आपके रिश्तेदार हैं, चाहे कितने ही आपसे नहीं है उनका रिलेशन, बट फिर भी मन से कोई ना कोई तरीके से एक पॉजिटिविटी ज़रूर निकलती है। तो आप ज़रूर उनको मिठाई का डब्बा दीजिए, उनके पैर छुइए, चाहे आप वो उसको डब्बे को आगे दें ना दें, क्या करें, वो उनका हेडेक है। आपने अपने मन से, अच्छे मन से वो कर लिया तो बहुत हद तक आपको गुरु ग्रह की पॉजिटिविटी मिलेगी, उससे आपकी स्ट्रेंथ बढ़ेगी, आपके कुल में यश की प्राप्ति होगी और कहीं ना कहीं आपके जीवन में जो चीज़ें हैं उनमें एक अच्छा, ये कह लो ना, संपन्नता जिसे हम कहते हैं, वो आनी शुरू हो जाएगी। और जो ब्लेसिंग्स हैं वो हमारे पितरों को भी शक्ति देंगी और हमारे पितर का आशीर्वाद भी हमें मिलेगा। इसी तरीके से एक डब्बा अपने पितरों के नाम का ज़रूर मंदिर में दे के आएँ, और वो इसलिए होगा ताकि पितरों की कृपा हम पे मिले, पितरों की ब्लेसिंग्स हमको मिले, और पितर भी हमारे गुरु का स्वरूप रहे हैं और अब भी एक पितर के रूप में हमें गुरु की तरह आशीर्वाद दे सकते हैं। तो उनके निमित्त भी एक डब्बा मोतीचूर के लड्डू का या बेसन के लड्डू का किसी भी धार्मिक स्थान पे ज़रूर दें। या आप Diwali से पहले भी दे सकते हैं और Diwali वाले दिन भी दे के आ सकते हैं।
इसके अलावा फिर अब बात आती है चंद्र ग्रह की। जितनी भी इस दुनिया में माताएँ हैं, चंद्र से डिनोट होती हैं। आपकी खुद की माता हो, उनको, उनके पसंद की मिठाई आप खिलाइए, दीजिए। और आपकी शादी हो गई है, बीवी के पसंद की मिठाई, आइसक्रीम तो आपको याद होगी, पर शायद माँ के पसंद का मीठा याद नहीं होगा। तो इस बारी ज़रूर याद कीजिए और माँ को ज़रूर वो मिठाई खिलाइए, बढ़िया से बढ़िया, महँगी से महँगी अच्छी खरीद के खिलाइए। ये ना हो कि उन्हें खिलानी तो चल सस्ती वाली चेप दो, हमें जाके मैनेजर को देनी है या दोस्त को देनी है या किसी से काम लेना है तो वहाँ तो महँगे से महँगा डब्बा जा रहा है। और जो घर के हैं उनको अपने फीके में आप टाल रहे हो। तो घर के लोगों पे पैसा खर्च करते वक्त कंजूसी मत करना। तुम्हारी माँ ने तुम्हें पाला पलोसा बड़ा किया और तुम्हें बेस्ट से बेस्ट खिलाया होगा, बेस्ट से बेस्ट लाड किया होगा। तो कहीं ना कहीं अपनी तरफ से अपनी माता को ज़रूर अच्छे से अच्छा आप खिलाइए, जिससे उनको तृप्ति मिले, संतुष्टि मिले और उनकी ब्लेसिंग्स लीजिए। चंद्र ग्रह आपका मजबूत होगा, आपके मन में शांति रहेगी, आपका माइंड और आत्मा, आपकी सोल सब कुछ एक पॉजिटिव आउटलुक की तरफ बढ़ते रहेंगे और मन आपका अच्छा रहेगा, मन में मजबूती रहेगी, तो आपके अंदर की जो बेचैनी है वो ख़त्म होनी शुरू हो जाएगी। और माँ से बड़ा आशीर्वाद देने वाला तो कोई भी नहीं है इस दुनिया में। भगवान से ऊपर माँ को माना जाता है। अगर आपकी माँ नहीं है, जैसे मेरी माँ नहीं है, तो किसी भी आप माँ जैसी उम्र की औरत को, जिसको भी आप माँ का दर्जा दे सको, हालाँकि माँ का जगह कोई नहीं ले सकता माँ की जगह, बट कोई भी स्त्री हो जो बुज़ुर्ग हो, आप उसको भी मिठाई का डब्बा दे सकते हैं। फिर आती है बात हमारे शनि ग्रह की। शनि ग्रह हमारे डिनोट होते हैं हमारे कर्मचारियों से। कोई भी जो वर्कर्स हैं, लेबरर्स हैं, मिस्त्री हैं, जमादार हैं, आपके सर्वेंट्स हैं, कोई आपके मुलाजिम हैं, वो सब शनि से डिनोट होते हैं। तो ये त्यौहार पे ये एक्सपेक्ट ज़रूर करते हैं, इनको कभी भी निराश मत कीजिए कि आप इन्हें कुछ नहीं दे रहे। जो आपकी यथाशक्ति है इनको मिठाई ज़रूर दीजिए, सम्मान से दीजिए और इनके साथ अच्छा बिहेव कीजिए। चाहे आपका लेबर है, चाहे ड्राइवर है, चाहे मिस्त्री है, चाहे कोई भी है, चाहे ज़मादार है, चाहे आपके घर में काम करने वाली मेड्स हैं, उनको ज़रूर मिठाई दीजिए और अच्छी मिठाई दीजिए जिससे उनकी ब्लेसिंग्स आपको मिले और उनको भी तृप्ति मिले। क्योंकि ये त्यौहार ऐसा है जो हर एक के लिए है, हर एक का मन करता है त्यौहार बनाने का, तो और वो आपसे ही एक्सपेक्ट करते हैं, तो उनको ज़रूर आप दीजिए ताकि शनि एक बार ही प्रसन्न हो जाएंगे तो ऑटोमेटिकली जो शनि से रिलेटेड नेगेटिव कष्ट, हमें संघर्ष, दिक्कतें, परेशानियां, हार्डशिप्स जीवन में मिलती हैं, उसमें कमी आनी शुरू हो जाएगी। फिर आती है शुक्र की बात। शुक्र हमारे हमारा आपका जो है पार्टनर हो सकता है, आपकी वाइफ हो सकती है, आपके हस्बैंड हो सकते हैं, आपकी गर्लफ्रेंड हो सकती है, आपके बॉयफ्रेंड हो सकते हैं, आपका कोई भी पार्टनर वो शुक्र से डिनोट होता है। और जो भी आपके पार्टनर हैं उनको ज़रूर कुछ ना कुछ आप तोहफ़ा दीजिए और मीठे के रूप में ही दीजिए।
इस Diwali पे और उनसे अपने रिलेशन को बढ़ाने के प्रयास कीजिए। कोई भी आपके झगड़े हुए हैं, कुछ भी हुई है, उस चीज़ को आप मेकअप कीजिए और जो भी आपसे भूल हुई हो उसके लिए सॉरी कर दीजिए। जो भी उन्हें पसंद है वो पसंद की आप मिठाई खिला सकते हैं उन्हें, इसमें मैं आपको लड्डू के लिए फोर्स नहीं करूँगा। और जो भी उनके चाहे चॉकलेट्स हैं चाहे कुछ भी हैं, और उसमें कोशिश कीजिएगा फूल ज़रूर ऐड कर लीजिएगा, चाहे गुलाब के फूल हों चाहे या कोई भी ऐसे फूल हों जो उनको पसंद हों, वो आप उनको ज़रूर दीजिए। चाहे कोई आप मिठाई दीजिए, बट इस Diwali पे ज़रूर उनको खुश करने का प्रयास कीजिए। शुक्र खुश होगा, ऑटोमेटिकली आपके जीवन में बरकत होगी। और जो शुक्र से का मतलब क्या है, विलासिता, भोग, खुशियाँ, शारीरिक सुख, आपकी मन में सुख, आपके अंदर तक ठंडक पहुंचना, आत्मिक आपको सुख मिलना, शरीर के माध्यम से ही आत्मा तक वो सुख पहुंचता है। तो आपका पार्टनर अच्छा होगा, आपके साथ होगा, आपकी तरफ अट्रैक्टेड होगा, तो ऑटोमेटिकली आपको उस चीज़ की संतुष्टि मिलेगी। जिन लोगों का पार्टनर नहीं है, जो कुंवारे हैं या कुंवारी हैं, उनके लिए यही एक उपाय बताऊंगा कि इस Diwali पे कि या तो आप विष्णु लक्ष्मी जी के मंदिर में वहाँ पे मिठाई भेंट कर आइए और वहाँ प्रार्थना कर लीजिए कि हमें मन चाहा वर मिले, चाहे आप मेल हैं या फीमेल हैं, और उनसे प्रार्थना कर लीजिए कि उनका आशीर्वाद आपको मिले। चाहे आप शिव पार्वती के मंदिर में चले जाइए, वहाँ प्रार्थना कर लीजिए कि आपको मन चाहा वर मिले, या आप स्त्री हैं तो मन चाहा वर मिले, जो है पुरुष हैं तो मन चाही आपको स्त्री मिले, जैसे भी आपके मन में थॉट्स हैं तो एक पत्नी के रूप में और या एक पति के रूप में, तो किसी ना किसी वे में आपको ईश्वर की ब्लेसिंग्स मिलेंगी और आपके लिए कोई ना कोई रास्ता खुलेगा जिससे आपको वो पार्टनर की तरफ आपका रुझान जाए, या फिर आप ऑटोमेटिकली वहाँ पे पहुँच जाओ जहाँ आपको वो इंसान मिलेगा या टकराएगा या टकराएगी। इसके अलावा जनरल लेवल पे भी मिठाई अपने घर में जब आप खाते हैं, सभी घर को लोगों को खिलाएं और अपने मोहल्ले में, पड़ोसियों में, जानकार लोगों में, दोस्तों में, सामाजिक मित्रों में, इनमें ज़रूर मिठाई बांटिए, ज़रूर। ये ऐसा दिन है जिसको वेस्ट मत कीजिए। जितना ज़्यादा आप मीठा बांटेंगे Diwali पे या Diwali से पहले एक दो दिन पहले, इसके अनकाउंटेबल बेनिफिट्स हैं। हालांकि डब्बे बहुत आते हैं, हर एक के घर में आते हैं, बट एक जुड़ाव पैदा होता है, एक योगदान पैदा होता है कि हाँ इस बंदे ने हमें भी रिकॉग्नाइज़ किया। खाने का कोई भूखा नहीं होता, हर बंदा इज्जत का भूखा होता है। जब आप किसी को कुछ देते हो, भेंट करते हो खुशी मन से मुस्कुरा के, तो उन्हें लगता है हमारा सत्कार हुआ है, हमारी इज्जत हुई है। ऑटोमेटिकली रिलेशन बनने शुरू हो जाते हैं। जो लोग किसी को कुछ नहीं देते, किसी से कुछ नहीं रिलेशन रखते, सोचते हैं हम मुफ्त में पैसे खर्च हो जाएंगे, हमें क्या मिलेगा, तो वो लोग आइसोलेटेड रह जाते हैं। जब उन्हें किसी की नीड होती है तो कोई नहीं होता, क्योंकि उन्होंने रिलेशन बनाए नहीं होते हैं। रिलेशन बनते ही गिव एंड टेक से है। और ये मत एक्सपेक्ट कीजिए कि हमने डब्बा दिया तो बदले में हमें भी डब्बा मिलना चाहिए।
आप खुद की खुशी मन से, अच्छे मन से किसी को भी त्यौहार के तौर पे एक उपहार दीजिए, कोई भी मिठाई दे दीजिए एंड उनसे अच्छे से बर्ताव कीजिए। किसी पड़ोसी से बिगाड़ लिए तो अब ये बनाने का मौका है, उनको मिठाई दे दीजिए, उनसे आ, बात कर लीजिए कि जो भी पुरानी बातें हुई हम उन्हें भूल जाते हैं और आगे नई शुरुआत करते हैं। दोस्त है आपका कोई भी, तो इन चीज़ों से कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि पॉजिटिविटी मिलेगी और कहीं ना कहीं आपकी लाइफ की हार्डशिप्स ख़त्म होंगी। जितना ज़्यादा आप रिलेशंस बना के चलोगे ना, उतना आपके काम बनेंगे। जितना रिलेशंस बिगाड़ के चलोगे, उतना आपको प्रॉब्लम बढ़ेगी। तो ज़रूर इस बात को गौर करिएगा और ज़रूर इस बात पे ध्यान दीजिएगा। ऑटोमेटिकली आप देखेंगे कि चीज़ें आपके फेवर में हो रही हैं। तो Diwali पे ये उपाय ज़रूर कीजिए और हमेशा इस बात को ध्यान रखिए कि जब भी कोई त्यौहार आता है, मीठा देना अपने आप में एक बहुत ही अचूक उपाय है, एक अचूक तरीका है अपनी प्रॉब्लम्स को दूर करने का। एंड अगेन Diwali पे हमारी Lakshmi prapti dhuni जलाते रहिएगा तो आपको आपको बेनिफिट्स ही बेनिफिट्स मिले, धन की प्राप्ति हो। एंड अपने उतारे कीजिए क्रिया वाले nariyal हमारे मंगा के, ताकि बड़ी से बड़ी नेगेटिविटी इस टाइम में आपके ऊपर से निकल जाए। तो I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और आप इन उपायों पे गौर करेंगे और आप मंगा सकते हैं Lakshmi prapti dhuni भी, क्रिया वाले nariyal भी। आपको simply mobile number 8130331007 पे whatsapp message करना होगा। नंबर दोबारा बोल रहा हूँ, 8130331007। डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। मैं हूँ आपका दोस्त Pulkit mohan singla।